सब्सक्राइब कीजिए हमारे चैनल Study Stars को और लेटेस्ट वीडियो के लिए इस बेल आइकन को क्लिक कीजिए।
हेलो स्टूडेंट, मैं दीपेश केसरवानी आपको अपने इस YouTube channel Study Stars में छत्तीसगढ़ से संबंधित वीडियो प्रोवाइड करता हूं। और आज हम लोग देखने वाले हैं cgpsc का जो आपका एग्जाम हुआ है 13 फरवरी 2022 को, उसके संभावित आंसर की। तो ये संभावित आंसर की हमारे द्वारा आपको बताया जा रहा है। अभी cgpsc का कोई आंसर की नहीं आया है, जल्द ही cgpsc का आंसर की आ जाएगा। उसके बाद आप सभी क्वेश्चन के आंसर को देख पाएंगे। फिलहाल हम लोग यहाँ पर जो संभावित आंसर हो सकते हैं उसे देखते हैं। ध्यान रखिएगा, जो हम यहाँ पे आंसर बता रहे हैं वो फाइनल आंसर नहीं है, क्योंकि cgpsc का आंसर किया आएगा, उसके बाद cgpsc का अमेंडमेंट आंसर किया आएगा, वो फाइनल आंसर होता है। तो फिलहाल हम लोग यहाँ पे आंसर की देखते हैं। देखिए, पहला क्वेश्चन था भारतीय परिषद अधिनियम से संबंधित। अगर आपने पेपर दिया होगा तो आपको समझ में आएगा क्वेश्चन, अगर आपने पेपर नहीं दिया है तो आपको वीडियो पॉज करके देखना पड़ेगा। तो देखिए, यहाँ पर आपने पेपर दिया था तो ये क्वेश्चन था और आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर ए, पहला दूसरा तीसरा तीनों सही है। जल्दी जल्दी देखते हैं, अदरवाइज वीडियो काफी ज्यादा लंबा हो जाएगा। चलिए अगला प्रश्न देखते हैं। दूसरा क्वेश्चन था भारतीय परिषद अधिनियम अठारह सौ बयानवे से संबंधित। इसमें जो है अभी क्लियर आंसर पता नहीं चल पा रहा, इस कारण हम इसको अभी छोड़ रहे हैं। चलिए आगे देखते हैं तीसरा क्वेश्चन। क्वेश्चन नंबर थर्ड है, देखिए कथनों को पढ़कर आपको सही आंसर बताना था, तो इसमें ऑप्शन नंबर डी हो जाता है, कथन एक असत्य है परंतु कथन दो सत्य है। चलिए अगला क्वेश्चन देख लेते हैं। चौथा क्वेश्चन था जिसमें बी ऑप्शन जो है आपका सही हो जाएगा। फिर क्वेश्चन नंबर फाइव है आपका, निम्नलिखित भूगर्भिक विरासत स्थल को उनके स्थान से सही मिलान करें। तो देखिए ऑप्शन नंबर सी जो है आपका यहाँ पे सही आंसर हो जाएगा। आगे देखते हैं अगला प्रश्न। क्वेश्चन नंबर सिक्स था आपका, इसमें भी आपको सही विकल्प चुनना था और आंसर हो जाता है आपका ऑप्शन नंबर डी। ध्यान रखिए आपके पास क्वेश्चन पेपर होना जरूरी है या फिर आपने एग्जाम दिया है तभी आपको ये सारे क्वेश्चन के आंसर समझ में आएंगे। देखिए क्वेश्चन नंबर सेवन है, इसका भी सही आंसर क्लियर नहीं है इसलिए हम आपको नहीं बता रहे। चलिए अगला प्रश्न देखते हैं। क्वेश्चन नंबर एट है, इसका आंसर होता है ऑप्शन नंबर बी। चलिए अगला प्रश्न देखते हैं। देखिए क्वेश्चन नंबर नाइन है, तो इसमें जो आंसर हो जाएगा आपका ऑप्शन नंबर बी। अगला प्रश्न देखते हैं।
क्वेश्चन नंबर टेन है, इसमें देखिए सुमिलित करना था और इसमें आंसर हो जाएगा आपका ऑप्शन नंबर बी। आगे बढ़ते हैं हम लोग अगले प्रश्न की तरफ। क्वेश्चन नंबर इलेवन है, तो इसका आंसर ऑप्शन नंबर ए। फिर देखिए क्वेश्चन नंबर ट्वेल्व था थोक मूल्य सूचकांक से संबंधित, आंसर होगा ऑप्शन नंबर बी। फिर देखिए आईएमएफ का क्वेश्चन था, तो यहाँ पर आंसर होगा option number A. Question number fourteen है, इसका आंसर होगा ऑप्शन नंबर बी। फिर क्वेश्चन नंबर फिफ्टीन है वायरस से संबंधित, तो ऑप्शन नंबर हो जाएगा सी। क्वेश्चन नंबर सिक्सटीन है कृषि जनगणना से संबंधित, तो आंसर होगा option number A. Question number seventeen है, इसका आंसर हो जाएगा आपका, देखिए यहाँ पर कार्बन डाइऑक्साइड से संबंधित option number D. Question number eighteen, तो देखिए यहाँ पर आंसर होगा option number B. Question number nineteen option C यहाँ पर आंसर होगा। चलिए अगला प्रश्न देखते हैं। क्वेश्चन नंबर ट्वेंटी, देखिए उदयगिरी और खंडगिरी गुफाओं के संदर्भ में क्वेश्चन था और इसका आंसर होगा ऑप्शन नंबर सी, पहला और दूसरा यहाँ पर सही है। फिर वहां पर आंसर दिया गया था विशुद्धि मग्ग के रचयिता कौन है, तो option number D Buddha Ghosha. Question number twenty two, Paramvir Chakra वीरता पुरस्कार के संबंध में क्या सही है, तो ऑप्शन नंबर बी, यहाँ पर इंद्रवज्र की चार प्रतिकृति अंकित होती है। चलिए आगे देखते हैं। क्वेश्चन नंबर ट्वेंटी थ्री, देखिए कढ़ाई कलाओं का उनसे संबंधित राज्य में सुमिलित करना है, तो यहाँ पर ऑप्शन नंबर डी यहाँ पे सही आंसर हो जाता है। यहाँ पे जो क्वेश्चन दिया गया है इसको आपको मैच करना है, तो यहाँ पे जैसे कि फुलकारी, तो ए का जो है दूसरा हो जाएगा पंजाब, उसी प्रकार यहाँ पे मैच करना है। चलिए आगे देखते हैं हम लोग अगला प्रश्न। क्वेश्चन नंबर ट्वेंटी फोर है आपका, यहाँ पर देखिए इसको पढ़कर यहाँ पर सही आंसर देना था, ऑप्शन नंबर सी इसका सही आंसर हो जाएगा। इसमें कांग्रेस का अधिवेशन से संबंधित क्वेश्चन था। चलिए आगे देखते हैं। क्वेश्चन नंबर ट्वेंटी फाइव है आपका, यहाँ पर भी आपको पढ़ना है और सही विकल्प बताना है। जैसे कि अखिल भारतीय जनगणना का प्रथम प्रयास अठारह सौ इकहत्तर में किया गया था, सही है कि गलत है, तो ये गलत है, अठारह सौ बहत्तर में किया गया था। अठारह सौ इक्यासी में दस की जनगणना नियमित रूप से व्यवस्था बन गई, तो ये सही है, तो ऑप्शन नंबर सी सेकंड सही हो जाएगा। आगे देखते हैं अगले प्रश्न को। क्वेश्चन नंबर ट्वेंटी सिक्स है, देखिए राज्य पुनर्गठन आयोग से संबंधित क्वेश्चन था और इसका आंसर हो जाता है आपका ऑप्शन नंबर डी, पहला और तीसरा सही है, जस्टिस फजल अली वाला और संसद के पास राज्य पुनर्गठन कानून वाला। चलिए अगला प्रश्न देखते हैं हम लोग।
क्वेश्चन नंबर ट्वेंटी सेवन है, पूर्व मुख्य न्यायाधीश से संबंधित, ऑप्शन नंबर ए इसका सही आंसर होगा। ट्वेंटी एट देखिए यहाँ पर, भारत के मुख्य न्यायाधीश कौन थे, किस समय की बात करें सबसे कम अवधि के लिए, तो ऑप्शन नंबर डी हो जाएगा, कमल नारायण सिंह। चलिए अगला प्रश्न देखते हैं। क्वेश्चन नंबर ट्वेंटी नाइन, चवालीसवें संविधान संशोधन से संबंधित था, तो ऑप्शन नंबर सी इसका सही आंसर होगा। अगला प्रश्न देखिए, क्वेश्चन नंबर थर्टी है, तो देखिए इसका आंसर जो है यहाँ पर देख सकते हैं ऑप्शन नंबर सी है, मतलब सेकेंड और थर्ड। इसमें भारत के राष्ट्रपति की अनुपस्थिति में जो उपराष्ट्रपति को जो पावर मिलता है उसके बारे में था, तो ऑप्शन नंबर सी इसका सही आंसर होगा। चलिए आगे देखते हैं अगला प्रश्न। क्वेश्चन नंबर थर्टी वन है, तो देखिए इसका आंसर जो है ऑप्शन नंबर डी आएगा, इनमें से कोई नहीं। ये संयुक्त बैठक से संबंधित था क्वेश्चन। फिर देखिए क्वेश्चन नंबर थर्टी टू, इसमें देखिए लोकसभा की सबसे ज्यादा सीटें अनुसूचित जनजाति की बात हो रही थी, तो यहाँ पर मध्य प्रदेश आंसर आ जाएगा। चलिए अगला प्रश्न देखते हैं। क्वेश्चन नंबर थर्टी थ्री का आंसर जो है ऑप्शन नंबर डी हो जाएगा। फिर देखिए थर्टी फोर का जो आंसर है आपका ऑप्शन नंबर डी हो जाएगा। आगे बढ़ते हैं हम लोग। क्वेश्चन नंबर थर्टी फाइव था जिसमें सुमिलित करना था आपको, तो ऑप्शन नंबर बी यहाँ पे सही आंसर होगा। फिर देखिए आगे क्वेश्चन नंबर थर्टी सिक्स है, तो इसका आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर डी, केवल पहला सही है, प्रत्येक स्वायत्त जिला परिषद में तीस सदस्य होते हैं। आगे देखते हैं हम लोग अगला प्रश्न। क्वेश्चन नंबर थर्टी सेवन है आपका वित्त आयोग से संबंधित, और ऑप्शन नंबर डी इसका सही आंसर होगा। थर्टी एट नंबर का क्वेश्चन देखिए, यहाँ पर ऑप्शन सी जो है सही आंसर होगा, नॉर्थ फ्रंटियर रेलवे प्रयागराज। चलिए आगे देखते हैं। क्वेश्चन नंबर थर्टी नाइन है ओलंपिक से संबंधित, ऑप्शन बी इसका सही आंसर हो जाएगा। क्वेश्चन नंबर फोर्टी है, इसका आंसर ऑप्शन सी हो जाएगा। Question number forty one, GNU operating system के संबंध में क्या सही नहीं है, तो ऑप्शन नंबर डी, यह यूनिक के साथ कंपेटिबिलिटी नहीं है। आगे देखते हैं question number forty two, DDoS attack क्या है, तो एक साइबर अटैक है। देखिए नेव्स आईसी का फुल फॉर्म क्या है, तो option number B, navigation with Indian constellation. आगे देखते हैं अगला प्रश्न। क्वेश्चन नंबर फोर्टी फोर था आपका आवृत्ति मॉड्यूलेशन से संबंधित, तो ऑप्शन नंबर ए इसका आंसर होगा। फिर देखिए चंद्रयान द्वितीय से संबंधित क्या सही नहीं है, तो ऑप्शन नंबर सी, ये उत्तरी ध्रुव को अन्वेषण के लिए लक्षित किया गया था, ये सही नहीं है। फिर देखिए क्वेश्चन नंबर फोर्टी सिक्स, वयस्कों को दी जाने वाली कोविशील्ड वैक्सीन के प्रत्येक डोज की मात्रा कितनी है, तो जीरो पॉइंट फाइव एम एल। आगे देखते हैं क्वेश्चन नंबर फोर्टी सेवन है आपका, देखिए कौन सा सही है, तो ऑप्शन नंबर ए पहला, दूसरा और तीसरा तीनों सही है यहाँ पर। फोर्टी एट जो है भारत और पुर्तगाल से संबंधित क्वेश्चन, जिसका ऑप्शन नंबर डी सही है, लोथल गुजरात। आगे देखते हैं question number forty nine, chief of defence से संबंधित क्वेश्चन था, तो ऑप्शन नंबर सी इसका सही होगा, वह रक्षा अधिग्रहण परिषद का अध्यक्ष होता है, ये गलत है। चलिए आगे देखते हैं। फिर देखिए क्वेश्चन नंबर फिफ्टी है, निम्न कथनों को पढ़कर सही विकल्प चुने, तो इसका आंसर हमने नहीं बताया आपको क्योंकि क्लियर आंसर इसका पता नहीं चला है। चलिए आगे देखते हैं। क्वेश्चन नंबर फिफ्टी वन है, संविधान के चौहत्तरवां संविधान संशोधन अधिनियम उन्नीस सौ बयानवे से संबंधित, तो ऑप्शन नंबर डी इसका सही आंसर होगा। क्वेश्चन नंबर फिफ्टी टू है, देखिए राज्य विधायिका से संबंधित, और आंसर होगा option number C. Question number fifty three है आपका, कौन से युग्म सही है, तो कूट ए, ए सी और डी। क्वेश्चन नंबर फिफ्टी फोर है आपका, यहाँ पर देखिए कथन दिया गया था, उसमें से ऑप्शन नंबर ए यहाँ पे सही आंसर होगा। आगे देखते हैं हम लोग अगला प्रश्न। क्वेश्चन नंबर फिफ्टी फाइव है आपका, देखिए यहाँ पर राज्य शासन से संबंधित क्वेश्चन था और आंसर होगा ऑप्शन नंबर सी मुख्यमंत्री। क्वेश्चन नंबर फिफ्टी सिक्स है, यहाँ पर कथन और कारण दिया गया था, आंसर होगा ऑप्शन नंबर सी। चलिए आगे बढ़ते हैं। क्वेश्चन नंबर फिफ्टी सेवन, छुरी की पहाड़ियाँ, तो छुरी उदयपुर की पहाड़ियाँ जो है कोरबा में फैली हुई है, ऑप्शन नंबर ए इसका आंसर होगा। फिफ्टी एट नंबर क्वेश्चन, पांचवें राष्ट्रीय परिवार एवं स्वास्थ्य सर्वेक्षण, तो आंसर होगा option number A one point eight. Question number fifty nine है, देखिए यहाँ पर बौद्ध, हिंदू और जैन मंदिरों के मठों के स्मारक की बात हो रही है, तो option number C Sirpur. Question number sixty, Malger नदी का उद्गम स्थल कहाँ है, तो ऑप्शन नंबर ए बैलाडीला की पहाड़ी। क्वेश्चन नंबर सिक्सटी वन, देखिए यहाँ पर सीमेंट कारखाने की बात हो रही है, तो ऑप्शन नंबर बी वहाँ पर आंसर हो जाएगा, इसको मैच करना था, तो पहले का चौथा जैसे कि बलौदा बाजार, अल्ट्राटेक जो है आपका यहाँ पर तीसरा सिमगा, इस प्रकार यहाँ पे मैच किया गया है। चलिए आगे देखते हैं। क्वेश्चन नंबर सिक्सटी टू देखिए, छत्तीसगढ़ में खनिज भंडार एवं क्षेत्र, तो ऑप्शन नंबर सी इसका आंसर होगा। क्वेश्चन नंबर सिक्सटी थ्री देखिए, तो यहाँ पर आंसर होगा ऑप्शन नंबर बी।
क्वेश्चन नंबर 64 जनौला दिया गया था, जिसका आंसर होगा ऑप्शन नंबर सी। आगे देखिए 65 नंबर का यहाँ पर हाना दिया गया था, जिसका आंसर होता है ऑप्शन नंबर सी, अंतिम निर्णय। क्वेश्चन नंबर 66 प्रस्तुत हाना किस बात का संकेत है? तो यहाँ पर देखिए आंसर होगा ऑप्शन नंबर बी, अभागे को सहारा ना मिलना। 67 नंबर का क्वेश्चन, जिसका आंसर होगा ऑप्शन नंबर सी, अंडा। 68 नंबर का क्वेश्चन देखिए, यहाँ पर आंसर नहीं लिया गया है क्योंकि क्लियर नहीं है। वैसे भी आंसर इसका ऑप्शन नंबर डी हो सकता है। बाकी चलिए आगे देखते हैं हम लोग। क्वेश्चन नंबर 69 है, जिसका आंसर होगा option number B, Mukund Kaushal. Question number 70 मुख्यमंत्री वृक्षारोपण प्रोत्साहन योजना, तो यहाँ पर आंसर होगा ऑप्शन नंबर डी, केवल थर्ड। चलिए आगे देखते हैं। क्वेश्चन नंबर 71 राज्य अलंकरण पुरस्कार 2021 के बारे में, तो यहाँ पर आंसर होगा ऑप्शन नंबर डी। यहाँ पे मैच करना होगा आपको। चलिए आगे देखते हैं। क्वेश्चन नंबर 72 निम्नलिखित में से कौन से युग्म सही सुमेलित नहीं है? तो आंसर होगा ऑप्शन नंबर बी। अगला प्रश्न देखते हैं हम लोग। क्वेश्चन नंबर 73, तो देखिए यहाँ पर आंसर होगा ऑप्शन नंबर सी, बुंजिया। फिर देखिए यहाँ पर क्वेश्चन नंबर 74 था, चांग देवी का देवालय, तो option number B Korea. 75 number का क्वेश्चन राज्य सरकार से संबंधित, तो ऑप्शन नंबर डी उपरोक्त सभी। यहाँ पर अवकाश घोषित करने का बात हुआ था, तो यहाँ पर क्या है, सभी में छुट्टी दिया जाता है, आंसर हो जाएगा। 76 नंबर का क्वेश्चन देखिए, राष्ट्रीय आदिवासी नृत्य महोत्सव तो 2019 में हुआ था, 27 से 29 दिसंबर के बीच। आगे बढ़ते हैं। क्वेश्चन नंबर 77 ग्राम गढ़ बंगाल के चेंद्रू मंडावी को किस लिए जाना जाता है? तो ऑप्शन नंबर सी, बस्तर अंचल से हॉलीवुड का पहला हीरो। क्वेश्चन नंबर 78, तो देखिए यहाँ पे कथन को पढ़ना था और आंसर देना था, तो ऑप्शन नंबर ए दोनों सत्य है। चलिए आगे बढ़ते हैं। क्वेश्चन नंबर 79, इसको सुमिलित करना था और यहाँ पर आंसर होगा ऑप्शन नंबर सी, देख सकते हैं आप लोग। चलिए आगे बढ़ते हैं। क्वेश्चन नंबर 80 था, इसमें भी आपको सुमिलित करना है जनजातीय और मुख्य निवास क्षेत्र से, ऑप्शन नंबर सी इसका सही आंसर हो जाएगा। क्वेश्चन नंबर 81 है आपका, शासक और राजवंश को सुमिलित करना था, तो ऑप्शन नंबर सी इसका सही आंसर होगा। चलिए आगे बढ़ते हैं। क्वेश्चन नंबर 82, मराठा सूबेदारों के नाम कालक्रम अनुसार सजाइए, तो ऑप्शन नंबर सी इसका सही आंसर होगा।
क्वेश्चन नंबर 83, 1933 में गांधी जी को भाषण देने के लिए आमंत्रित करने वाले राजकुमार कॉलेज के प्राचार्य का नाम क्या था? तो Smith Pears. Option number A इसका सही आंसर होगा। क्वेश्चन नंबर 84, समाचार पत्र को संपादक के साथ सुमिलित करना था, तो ऑप्शन नंबर डी इसका सही आंसर होगा। क्वेश्चन नंबर 85 देखिए, तो यहाँ पर इसका जो आंसर होगा ऑप्शन नंबर सी हो जाएगा। आगे बढ़ते हैं अगले प्रश्न की तरफ। क्वेश्चन नंबर 86, तो इसका आंसर होगा ऑप्शन सी। फिर देखिए 87, इसका आंसर हो जाएगा आपका ऑप्शन नंबर डी। और फिर है क्वेश्चन नंबर 88 और इसका आंसर हो जाएगा option number A, Rajulal Sharma. चलिए आगे बढ़ते हैं। क्वेश्चन नंबर 89 देखिए, यहाँ पर आर्थिक सर्वेक्षण से संबंधित क्वेश्चन था, ऑप्शन में इसका आंसर नहीं दिया गया है। बाकी कृषि का सेकंड आएगा, सेवा का फर्स्ट और उद्योग का थर्ड। यहाँ पर ऑप्शन इस प्रकार का नहीं मिलता है, तो यहाँ पर ये क्या है, क्वेश्चन बाद में विलोपित हो जाएगा। चलिए आगे देखते हैं अगला प्रश्न। क्वेश्चन नंबर 90 देखिए, यहाँ पर बनास नदी के बारे में दिया गया है, तो ऑप्शन नंबर सी इसका सही आंसर होगा। क्वेश्चन नंबर 91 देखिए, इसमें सुमिलित करना था, तो ऑप्शन नंबर बी इसका सही आंसर होगा। क्वेश्चन नंबर 92 देखिए, इसका आंसर होगा ऑप्शन नंबर डी, उपरोक्त में से कोई नहीं। क्वेश्चन नंबर 93 है, इसका भी आंसर अभी क्लियर नहीं है, इसलिए हम आपको नहीं बता रहे हैं। आगे देखते हैं अगला प्रश्न। क्वेश्चन नंबर 94, तो मटासी मिट्टी से संबंधित ऑप्शन नंबर डी इसका सही आंसर होगा। 95 नंबर का क्वेश्चन ऑप्शन नंबर सी इसका सही आंसर होगा। क्वेश्चन नंबर 96 ऑप्शन सी इसका सही आंसर होगा। 97 का देखिए, तो यहाँ पर जीरा फूल जो है ऑप्शन सी इसका सही आंसर होगा। क्वेश्चन नंबर 98 नगरीय स्थानीय निकायों से संबंधित क्वेश्चन था, जहाँ पर आंसर हो जाएगा option number A B C. A B C तीनों क्या है यहाँ पर सही है। आगे बढ़ते हैं। क्वेश्चन नंबर 99, इसका आंसर होगा आपका ऑप्शन नंबर डी, एक गलत है परंतु आर सही है। चलिए आगे देखते हैं। क्वेश्चन नंबर 100 है आपका आर्थिक सर्वेक्षण 2020-21 से संबंधित, यहाँ पर ऑप्शन जो है बी यहाँ पर सही आंसर होगा। तो यहाँ पर आपका कंप्लीट हो जाता है 100 क्वेश्चन जो आपके cgpsc एग्जाम में पूछे गए थे।
याद रखिएगा, अभी CGPSC का आंसर की नहीं आया है, अभी फाइनल आंसर की आना बाकी है। CGPSC का आंसर की आएगा, फिर उसी का अमेंडमेंट आंसर की आएगा, वो रहेगा आपका फाइनल आंसर की। तो इसमें से कुछ क्वेश्चन के आंसर गलत भी हो सकते हैं जब CGPSC का आंसर की आएगा, तो इन बातों को आप जरूर ध्यान रखिएगा। ये जो वीडियो था केवल आपके सहयोग के लिए था। बाकी आपको ये वीडियो पसंद आया हो तो इस वीडियो को आप लाइक करें और अगर कोई नया स्टूडेंट हमारे चैनल में पहली बार आया हो तो चैनल को सब्सक्राइब करें। साथ ही नीचे डिस्क्रिप्शन बॉक्स में हमारे टेलीग्राम चैनल का लिंक दिया गया है, वहां से आप हमारे टेलीग्राम चैनल में ज्वाइन करें।